ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरम्। तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। मौसम दीन दीन हित तुम समान रघुवीर। अस बिचारी रघुवंशमणि हरहु विषम भवभीर। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धु त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। जेहि विधि होहि नाथ हित मोरा अकरहु सोबेगी दास मैं तोरा। अब प्रभु कृपा।
करहूँ यही भांति, सब तजि भजन करहूँ दिन राती। सब तजि भजन करहूँ दिन राती। सोई पावन सोई सुभग शरीरा, जो तन पाई भजिय रघुबीरा। सो सुख करम धर्म जरि जाऊ, जहान राम पद पंकज भाऊ। जोग कुजोग ज्ञान अज्ञानु, जहान राम प्रेम परधानु। बोलो जय सिया राम जय जय सिया राम। ओम जय गुरुदेवम जय गुरुदेव। जहि पर कृपान करहि त्रिपुरारी, सोनर पावन भगति हमारी। विश्वनाथ मम नाथ पुरारी, त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी। बिनु सतसंगा विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। जा पर कृपा राम कर होई, ता पर कृपा करहि सब कोई। <clears throat> Ram कथा के ते अधिकारी, जिन काहू सतसंग गति अति प्यारी। राम कथा कली बिटप कुठारी, सादर सुनु गिरी राजकुमारी।
राम कथा सुंदर करतारी, संशय विहग उड़ाव निहारी। सुख में सुमिरन ना किया, दुख में किया तू याद। कह कबीर वादास की, कौन सुने फरियाद। <clears throat> दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय। जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे होय। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय। श्री रामचरितमानस द्वितीय सोपान अयोध्या कांड हिंदी टीका भाग 21। गोस्वामी तुलसीदास जी वंदना करते हुए अयोध्या का घा अयोध्या कांड में कहते हैं कि जिनकी गोद में हिमांचल सुता पार्वती जी मस्तक पर, गंगा जी ललाट पर द्वितीया का चंद्रमा, कंठ में हलाहल विष और वक्ष स्थल पर सर्पराज शेष जी सुशोभित हैं। वे भस्म से विभूषित देवताओं में श्रेष्ठ सर्वेश्वर संहारकर्ता या भक्तों के पापनाशक सर्वव्यापक कल्याण रूप चंद्रमा के समान शुभ्रवर्ण श्री शंकर भगवान मेरी सदा रक्षा करें। <clears throat> रघुकुल को आनंद देने वाले प्रभु श्री रामचंद्र जी के मुखारबिंद की जो शोभा राज्याभिषेक से राज्याभिषेक की बात सुनकर न तो प्रसन्नता को प्राप्त हुई और न वनवास के दुख से मलिन हुई, वह अर्थात मुख कमल की छवि मेरे लिए सदा सुंदर मंगलों की देने वाली हो। नीले कमल के समान श्याम और कोमल जिनके अंग हैं, श्री सीता जी जिनके वाम भाग में विराजमान हैं और जिनके हाथों में क्रमशः अमोघ बाण और सुंदर धनुष है, वह रघुवंश के स्वामी प्रभु श्री रामचंद्र जी को मैं नमस्कार करता हूँ।
श्री गुरु जी के चरण कमलों की रज से अपने मन रूपी दर्पण को साफ करके मैं श्री रघुनाथ जी के उस निर्मल यश का वर्णन करता हूँ, जो चारों फलों को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देने वाला है। जब से प्रभु श्री रामचंद्र जी विवाह करके घर आए, तब से अयोध्या में नित्य नए मंगल हो रहे हैं और आनंद के बधावे बज रहे हैं। चौदहों लोक रूपी बड़े भारी पर्वतों पर पुण्य रूपी मेष सुख रूपी जल बरसा रहे हैं। रिद्धि सिद्धि और संपत्ति रूपी सुहावनी नदियाँ उमड़ उमड़ कर अयोध्या रूपी समुद्र में आ मिली। नगर के स्त्री पुरुष अच्छी जाति के मणियों के समूह हैं, जो सब प्रकार से पवित्र, अमूल्य और सुंदर हैं। नगर का ऐश्वर्य कुछ कहा नहीं जाता, ऐसा जान पड़ता है मानो ब्रह्मा जी की कारीगरी बस इतनी ही है। सब नगर निवासी प्रभु श्री रामचंद्र जी के मुख चंद्र को देखकर सब प्रकार से सुखी हैं। सब माताएँ और सखी सहेलियाँ अपनी मनोरथ रूपी <clears throat> bell को फली हुई देखकर आनंदित हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी के रूप, गुण, शील और स्वभाव को देख सुनकर राजा दशरथ जी बहुत ही आनंदित होते हैं। सबके हृदय में ऐसी अभिलाषा है और सब महादेव जी को मनाकर प्रार्थना करके कहते हैं कि राजा अपने जीते जी प्रभु श्री रामचंद्र जी को युवराज पद पे अभिषिक्त कर दें, अर्थात दे दें। एक समय रघुकुल के राजा दशरथ जी अपने सारे समाज सहित राजसभा में विराजमान थे। महाराज समस्त पुण्यों की मूर्ति हैं। उन्हें प्रभु श्री रामचंद्र जी का सुंदर यश सुनकर अत्यंत आनंद हो रहा है। सब राजा उनकी कृपा चाहते हैं और लोकपालगण उनके रुख को रखते हुए अनुकूल होकर प्रीति करते हैं। पृथ्वी, आकाश, पाताल तीनों भुवनों में, भूत भविष्य वर्तमान तीनों कालों में दशरथ जी के समान बड़भागी और कोई नहीं है। मंगलों के मूल प्रभु श्री रामचंद्र जी जिनके पुत्र हों, उनके लिए जो कुछ कहा जाए सब थोड़ा ही है। राजा ने स्वाभाविक ही हाथ में दर्पण लिया और उसमें अपना मुंह देखकर मुकुट को सीधा किया। देखा कि कानों के पास बाल सफेद हो गए, मानो बुढ़ापा ऐसा उपदेश कर रहा है कि राजन, प्रभु श्री रामचंद्र जी को अब राजपाट दे दो और अपने जीवन और जन्म का लाभ क्यों नहीं लेते, अर्थात भगु प्रभु का भक्ति क्यों नहीं करते, चौथापन आ गया। हृदय में यह विचार लाकर अर्थात युवराज पद देने का निश्चय कर राजा दशरथ जी ने शुभ दिन और सुंदर समय पाकर प्रेम से पुलकित शरीर हो आनंद मग्न मन से उन्हें गुरु वशिष्ठ को जा सुनाया। राजा ने कहा, हे गुरुवर, हे मुनिराज, कृपया यह निवेदन सुनिए। श्री रामचंद्र जी अब सब प्रकार से सब योग्य हो गए हैं। सेवक, मंत्री, सब नगर निवासी और यहाँ तक कि जो हमारे शत्रु हैं या हमारे मित्र हैं, हमसे नाराज रहते हैं, वो भी सभी को श्री रामचंद्र जी वैसे ही प्रिय हैं जैसे वे मुझको हैं। उनके रूप में आपका आशीर्वाद ही मानो शरीर धारण करके जन्म लिया हो। हे स्वामी, सारे ब्रह्मांड, सारे ब्राह्मण परिवार सहित आपके ही समान उन पर स्नेह रखते हैं। जो लोग गुरु के चरणों की रज मस्तक पर धारण करते हैं, वे मानो समस्त ऐश्वर्य को अपने वश में कर लेते हैं। इसका अनुभव मेरे समान दूसरे किसी को नहीं है। आपकी पवित्र चरण धूलि की पूजा करके दुनिया में मैं सब कुछ पा लिया। अब मेरे मन में एक ही अभिलाषा है, हे नाथ, वह भी आप ही के अनुग्रह से पूरी होगी। राजा का सहज प्रेम देखकर मुनि ने प्रसन्न होकर कहा, नरेश, आज्ञा दीजिए, कहिए क्या अभिलाषा है। राजा दशरथ ने कहा, हे भगवान, आपका नाम और यश ही संपूर्ण मनचाही वस्तुओं को देने वाला है। हे राजाओं के मुकुटमणि, आपके मन की अभिलाषा फल का अनुगमन करती है, अर्थात आपके इच्छा करने के पहले ही वह फल उत्पन्न हो जाता है। अपने जी में गुरु जी को सब प्रकार से प्रसन्न जानकर हर्षित होकर राजा दशरथ कोमल वाणी में बोले, हे नाथ, प्रभु श्री रामचंद्र जी को युवराज कीजिए, कृपा करके कहिए, आज्ञा दीजिए तो तैयारी की जाए। मेरे जीते जी यह आनंद उत्सव हो जाए जिसमें सब लोग अपने नेत्रों का लाभ प्राप्त करें। प्रभु, आपके प्रसाद से शिव जी ने सब कुछ निभा दिया, सब इच्छाएं पूर्ण कर दी, केवल एक ही लालसा मन में रह गई है। इसी लालसा को भी पूर्ण हो जाने पर फिर सोच नहीं, शरीर रहे या जाए, जिससे मुझे पीछे पछतावा न हो। दशरथ जी के मंगल और आनंद के मूल सुंदर वचन सुनकर मुनि मन में बहुत प्रसन्न हुए। वशिष्ठ मुनि ने कहा, हे राजन सुनिए, जिनसे विमुख होकर लोग पछताते हैं और जिनके भजन के बिना जी की जलन नहीं जाती, वही स्वामी सर्वलोक महेश्वर प्रभु श्री राम जी आपके पुत्र हुए हैं। जो पवित्र प्रेम के अनुगामी हैं, प्रभु श्री रामचंद्र जी पवित्र प्रेम के पीछे पीछे चलने वाले हैं। इसी से तो प्रेम बस आपके पुत्र हुए। हे राजन, अब देर न कीजिए, शीघ्र ही सामान सजाइए। शुभ दिन और सुंदर मंगल तभी है जब श्री रामचंद्र जी युवराज हो जाएं, अर्थात उनके अभिषेक के लिए सभी दिन शुभ और मंगलमय हैं। राजा आनंदित होकर महल में आए और उन्होंने सेवकों को तथा मंत्री सुमंत्र को बुलाया। उन लोगों ने जय जीव कहकर सिर नवाए। तब राजा दशरथ ने सुंदर मंगलमय वचन कहा, यदि पंचों को आप सबको यह मत अच्छा लगे तो हृदय में हर्षित होकर आप लोग श्री रामचंद्र जी का राज तिलक कीजिए। इस प्रिय वाणी को सुनते ही मंत्री ऐसे आनंदित हुए मानो उनके मनोरथ रूपी पौधे पर पानी आ गया हो। मंत्री हाथ जोड़कर विनती करते हैं, कहते हैं, हे जगतपति, आप करोड़ों वर्ष जिए। आपने जगत भर का मंगल करने वाला भला काम सोचा है। हे नाथ, शीघ्रता कीजिए, देर न कीजिए। मंत्रियों की सुंदर वाणी सुनकर राजा को ऐसा आनंद हुआ मानो बढ़ती हुई बेल सुंदर डाली का सहारा पा गई हो। राजा ने कहा, प्रभु श्री रामचंद्र जी के राज्याभिषेक के लिए मुनिराज वशिष्ठ जी की जो जो आज्ञा हो आप लोग वह तुरंत कीजिए। मुनिराज ने हर्षित होकर कोमल वाणी में कहा है कि संपूर्ण श्रेष्ठ तीर्थों का जल ले आओ। फिर उन्होंने औषधि मूल, फूल, फल और पत्र आदि अनेकों मांगलिक वस्तुओं के नाम गिनकर बताए। चंवर, मृग चर्म, बहुत प्रकार के वस्त्र, असंख्यों जातियों के ऊनी और रेशमी कपड़े, नाना प्रकार की मणियां, रत्न तथा और बहुत सी मंगल वस्तुएं जो जगत में राज्याभिषेक के योग्य होती हैं, सबको मंगाने की मुनि ने आज्ञा दी। मुनि ने वेदों में कहा हुआ है सब विधान बताकर कहा, नगर में बहुत से मंडप सजाए गए, फलों समेत आम, सुपारी और केले के वृक्ष नगर की गलियों में चारों ओर रोप दो। सुंदर मणियों के मनोहर चौक पुरवाओ और बाजार में तुरंत सजाने के लिए कह दो। श्री गणेश जी, गुरु और कुल देवता की पूजा करो और भूदेव ब्राह्मणों की सब प्रकार से सेवा करो। ध्वजा, पताका, तोरण, कलश, घोड़े, रथ और हाथी सबको सजाओ। मुनि श्रेष्ठ वशिष्ठ जी के वचनों को सिरोधार्य करके सब लोग अपने अपने काम में लग गए। मुनीश्वर ने जिसको जिस काम के लिए आज्ञा दी, उसने वह काम इतनी शीघ्रता से कर डाला कि मानो पहले से ही कर रखा हो। राजा ब्राह्मण साधु और देवताओं को पूज रहे हैं और प्रभु श्री रामचंद्र जी के लिए मंगल कार्य कर रहे हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी के राज्याभिषेक की सुहावनी खबर सुनते ही अवध में बड़ी धूम मचने लगी। श्री रामचंद्र जी और सीता जी के शरीर में शुभ शकुन सूचित हुए। उनके सुंदर मंगल अंग फड़कने लगे। पुलकित होकर वे दोनों प्रेम सहित एक दूसरे से कहते हैं कि ये सब शकुन भरत के आने की सूचना देने वाले हैं। उनको मामा के घर गए बहुत दिन हो गए, बहुत ही अवसेर आ रही है। बार बार उनसे मिलने की मन में इच्छा होती है। शकुनों से प्रिय भरत के मिलने का विश्वास होता है और भरत के समान जगत में हमें कौन प्यारा है। शकुन का बस यही फल है, दूसरा नहीं। प्रभु श्री रामचंद्र जी को अपने भाई भरत का दिन रात ऐसा सोच रहता है जैसे कछुए का हृदय अंडों में रहता है। इसी प्रकार हर समय मंगल समाचार सुनकर सारा रनिवास हर्षित हो उठा। जैसे चंद्रमा को बढ़ते देखकर समुद्र में लहरों का विलास आनंद सुशोभित होता है। सबसे पहले रनिवास में जाकर जिन्होंने ये वचन समाचार सुनाया, उन्होंने बहुत से आभूषण रानियों के द्वारा वस्त्र पाए। आनंद में मग्न हुई। श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी ने ब्राह्मणों को बुलाकर दान दिया। उन्होंने ग्राम देवियों, देवताओं और नागों की पूजा की और फिर बलि भेंट देने की, अर्थात कार्य सिद्ध होने पर पूजा करने की मनौती मानी और प्रार्थना की कि जिस प्रकार से प्रभु श्री रामचंद्र जी का कल्याण हो, दया करके वही वरदान दीजिए। कोयल की सी मीठी वाणी वाली, चंद्रमा के समान मुख वाली और हिरन के बच्चों के से नेत्रों वाली स्त्रियाँ मंगल करने लगी, गान बजान करने लगी। प्रभु श्री रामचंद्र जी का राज्याभिषेक सुनकर सभी स्त्री पुरुष हृदय में हर्षित हो उठे। विधाता अपने अनुकूल समझकर सब सुंदर मंगल साज सजाने लगे। तब राजा ने वशिष्ठ मुनि तब राजा ने वशिष्ठ जी को बुलाया और शिक्षा समयोचित उपदेश देने के लिए प्रभु श्री रामचंद्र जी के महल में भेजा। गुरु का आगमन सुनते ही श्री रघुनाथ जी ने दरवाजे पर आकर उनके चरणों में मस्तक नवाया, आदर पूर्वक अर्घ्य देकर उन्हें घर में ले गए। षोडशोपचार पूजा करके उनका सम्मान किया। फिर सीता सहित उनके चरण में बैठे और कमल के समान दोनों हाथ जोड़कर प्रभु श्री रामचंद्र जी बोले, यद्यप सेवक के घर स्वामी का पधारना मंगलों का मूल और अमंगलों का नाश करने वाला होता है, तथापि हे नाथ, उचित तो यही था कि प्रेम पूर्वक दास को ही कार्य के लिए बुलावा भेज लेते, ऐसी ही नीति है। परंतु प्रभु आपने प्रभुता छोड़कर स्वयं यहाँ पधार कर स्नेह किया है, इससे आज यह घर पवित्र हो गया। हे गोसाई, अब जो आज्ञा हो मैं वही करूं। स्वामी की सेवा में ही सेवक का लाभ है। प्रभु श्री रामचंद्र जी के प्रेम में सने हुए वचनों को सुनकर मुनि वशिष्ठ ने श्री रघुनाथ जी की प्रशंसा करते हुए कहा, हे राम, भला आप ऐसा क्यों न कहें, आप सूर्यवंश के भूषण हैं। प्रभु श्री रामचंद्र जी के गुणशील और स्वभाव का बखान कर मुनिराज प्रेम से पुलकित होकर बोले, हे रामचंद्र जी, राजा दशरथ जी ने राज्याभिषेक की तैयारी की है, वे आपको युवराज पद देना चाहते हैं। इसलिए हे राम जी, आज आप उपवास, हवन आदि विधि पूर्वक सब संयम कीजिए, जिससे विधाता कुशल पूर्वक इस काम को निबाह दे, सफल कर दे। गुरु जी शिक्षा देकर राजा दशरथ के पास चले आए। प्रभु श्री रामचंद्र जी के हृदय में यह सुनकर बड़ा खेद हुआ। हम सब भाई एक ही साथ जन्मे, खाना सोना, लड़कपन के खेल कूद, कंछेदन, यज्ञोपवीत और विवाह आदि उत्सव सब साथ साथ हुए, पर इस निर्मल वंश में यह एक अनुचित बात हो रही है कि और सब भाइयों को छोड़कर राज्य अभिषेक एक बड़े का ही क्यों? तुलसीदास जी कहते हैं, प्रभु श्री रामचंद्र जी का यह सुंदर प्रेमपूर्ण पछतावा भक्तों के मन की कुटिलता को हरण करे। उसी समय प्रेम में और आनंद में मग्न लक्ष्मण जी आए। रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा प्रभु श्री रामचंद्र जी ने प्रिय वचन कहकर उनका सम्मान किया। बहुत प्रकार के बाजे बज रहे हैं। नगर के अतिशय आनंद का वर्णन नहीं हो सकता। सब लोग भरत जी का आगमन मना रहे हैं। <clears throat> और कह रहे हैं कि वे भी शीघ्र आवें और राज्याभिषेक का उत्सव देखकर नेत्रों का फल प्राप्त करें। बाजार, रास्ते, घर, गली और चबूतरों पर जहाँ तहाँ पुरुष और स्त्री आपस में यही कहते हैं कि कल वह शुभ लग्न मुहूर्त कितने समय है जब विधाता हमारी अभिलाषा पूरी करेंगे, जब सीता जी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी सुवर्ण के सिंहासन पर विराजेंगे और हमारा मन चिता होगा, अर्थात मन कामना पूर्ण होगी। इधर तो सब यह कह रहे हैं कि कल कब होगा, उधर कुचक्र कुचक्री देवता विघ्न मना रहे हैं। उन्हें देवताओं को अवध में खुशियाँ नहीं सुहाती, जैसे चोर को चांदनी रात नहीं अच्छी लगती। सरस्वती जी को बुलाकर देवता विनय करते हैं और बार बार उनके पैरों पर पड़कर गिरते हैं। वे कहते हैं, हे माता, हमारी बड़ी विपत्ति को देखकर आज वही कीजिए जिससे प्रभु श्री रामचंद्र जी राज्य त्याग कर वन को चले जाएं और देवताओं का सब कार्य सिद्ध हो। देवताओं की विनती सुनकर सरस्वती जी खड़ी खड़ी पछता रही हैं कि हाय, मैं कमल वन के लिए हेमंत ऋतु की रात हुई। उन्हें इस प्रकार पछताते देखकर देवता फिर विनय करके कहने लगते हैं, हे माता, इसमें आपको जरा भी दोष न लगेगा। श्री रघुनाथ जी विषाद और हर्ष से रहित हैं। आप तो श्री राम जी के सब प्रभाव को जानती हैं। जीव अपने कर्म वश ही सुख दुख का भागी होता है। अतएव देवताओं के हित के लिए आप अयोध्या जाइए। बार बार चरण पकड़कर देवताओं ने माता सरस्वती को संकोच में डाल दिया। तब वह <clears throat> विचार कर चली, देवताओं की बुद्धि ओछी है, इनका निवास तो ऊंचा है पर इनकी करनी नीची है। ये दूसरे का ऐश्वर्य नहीं देख सकते, परंतु आगे के काम का विचार करके श्री राम जी वन में जाने से राक्षसों का वध होगा, जिससे सारा जगत सुखी होगा। ऐसा विचार कर सरस्वती जी हृदय में हर्षित होकर दशरथ जी की पुरी अयोध्या में आई। मानो दुसह दुख देने वाली कोई ग्रह दशा आई हो। मंथरा नाम की कैकेयी की एक मंद बुद्धि दासी थी, उसे अपयस की पिटारी बनाकर उसकी बुद्धि फेर कर चली गई। मंथरा ने देखा कि नगर सजाया हुआ है, सुंदर मंगलमय बधावे बज रहे हैं और उसने लोगों से पूछा कि कैसा उत्सव है। श्री रामचंद्र जी के राज तिलक की बात सुनते ही उसका हृदय जल उठा। वह दुर्बुद्धि नीच जाति वाली दासी विचार कर कहने लगी कि राजा <clears throat> काम गड़बड़ कर रहे हैं, किस प्रकार से यह काम रातों रात बिगड़ जाए। जैसे कोई कुटिल भीलनी शहद का छत्ता लगा देखकर घात लगाती है और इसको किस तरह उखाड़ लूं। वह उदास होकर भरत जी की माता कैकेयी के पास गई। रानी कैकेयी ने हंस के पूछा, रे पूरा अयोध्या उत्साह से भरा हुआ है और तू मुंह लटकाए उदास क्यों है? मंथरा ने कुछ उत्तर नहीं दिया, केवल लंबी सांस ले रही थी और त्रिया चरित्र करके आंसू ढार रही थी। रानी कैकेयी ने हंस के कहा, तेरे बड़े गाल हैं, तू लगता है बढ़ चढ़ के कुछ बोली होगी तो लक्ष्मण ने तुझे डांटा होगा, इसीलिए तू मुंह फुलाए है। तब भी वह महापापिनी दासी कुछ भी नहीं बोलती, ऐसी लंबी सांस छोड़ रही है मानो काली नागिन फुफकार छोड़ रही हो। तब रानी ने डर के कहा, अरे कहती क्यों नहीं, श्री रामचंद्र जी राजा लक्ष्मण भरत और शत्रुघ्न कुशल से तो हैं ना? यह सुनकर कुबरी मंथरा के हृदय में बड़ी पीड़ा हुई। वह कहने लगी, ये माई, हमें कोई क्यों सीख देगा और मैं किसका बल पाकर गाल बजाऊंगी, बढ़ बढ़ कर बोलूंगी। रामचंद्र को छोड़कर अयोध्या में आज किसका कुशल है, जिन्हें राजा युवराज पद दे रहे हैं। आज कौशल्या को विधाता बहुत दाहिने हैं, अर्थात अनुकूल हुए हैं। यह देखकर उनके हृदय में गर्व समाता नहीं। तुम स्वयं जाकर वह शोभा क्यों नहीं देख लेती, जिसे देखकर मेरा मन क्षोभ में ग्रसित है। तुम्हारा पुत्र परदेश में है, तुम्हें यह सोच नहीं। जानती हो कि स्वामी हमारे बस में हैं, तुम्हें तो तोशक पलंग पड़े पड़े नींद लेना है और राजा की कपट भरी चतुराई तुम देखती नहीं। मंथरा के प्रिय वचन सुनकर किंतु उसको मन की मैली जानकर रानी ने झुककर डांट कर बोली, अब बस चुप कर, घर फोड़ी कहीं की, जो फिर कभी ऐसा कही तो तेरा जीभ कटवा लूंगी। कानों लंगड़ों और कुबड़ों को कुटिल और कुचाली ही जानना चाहिए।
उनमें भी स्त्री और खासकर दासी। इतना कहकर भरत जी की माता कैकेयी मुस्कुरा दी और फिर बोली, हे प्रिय वचन कहने वाली मंथरा, मैंने तुझको यह सीख दी, शिक्षा इसलिए दी कि तुझे स्वप्न में भी क्रोध और इस तरह के बुरे विचार न आए। बड़ा भाई स्वामी और छोटा भाई सेवक होता ही है, यह सूर्यवंश की सुहावनी रीति है। यदि सचमुच कल श्री राम जी का तिलक होगा तो हे सखी, तेरे मन को अच्छी लगे वही वस्तु मांग ले, मैं दूंगी। राम को सहज स्वभाव से सब माताएं कौशल्या के समान ही प्यारी मानती थी। कैकेयी भी प्रभु श्री रामचंद्र जी से उतना ही प्रेम करती थी। मैंने प्रीति की परीक्षा करके देख ली है, ऐसा माता कैकेयी ने कहा। जो विधाता कृपा करके जन्म दें तो यह भी दें कि प्रभु श्री राम जैसा पुत्र और सीता जैसा बहू हो। श्री राम जी प्राणों से मुझे अधिक प्रिय हैं। यह बात सुनकर मंथरा ने कहा, तुझे भरत की सौगंध है, छल कपट छोड़कर सच सच कहूँ, तू हर्ष के समय विषाद कर रही है, मुझे इसका कारण बता। मंथरा ने कहा, सारी आशाएं तो एक ही बार कहने में पूरी हो गई, अब तो दूसरी बार जीभ लगाकर कुछ कहूँगी तो मेरा यह जीभ तुम काट लोगी। जो झूठी सच्ची बातें बनाकर कहते हैं वे माई, वे ही तुम्हें प्रिय हैं और मैं कड़वी लगती हूँ। ऐसा कह करके मंथरा कुछ देर चुप हो गई। विधाता ने कुरूप बनाकर मुझे परवश कर दिया है, दूसरे का क्या दोष, बोया सो काटती हूँ, दिया सो पाती हूँ। कोई भी राजा हो, हमारी क्या हानि है, हम तो दासी हूँ और दासी ही रहूँगी। हमारा स्वभाव तो जलाने ही योग्य है, क्योंकि तुम्हारा अहित मुझसे देखा नहीं जाता, इसलिए कुछ बात चलती थी, किंतु हे देवी हमारी बड़ी भूल हुई, क्षमा करो। ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। बोलो जय सिया राम, जय जय सिया राम। बोलो जय राजा राम, बोलो जय राजा राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। राम कथा सुंदर करतारी, संशय विहग उड़ावनिहारी। राम कथा के ते अधिकारी, जिन कहूँ सत संगति अति प्यारी। राम कथा कलि बिटप कुठारी, सादर सुनु गिरिराज कुमारी। हरिओम शांति शांति शांति।